दोस्तों, क्या आप भी भाई ऐसा एक डेड पीसी यूज़ कर रहे हो? रुको भाई, लेकिन भाई इसको फेंकना नहीं है अभी, रुको यार, अभी इसके अंदर ऐसा अपग्रेड आज करने वाले हैं ना कि सीन पूरा सेट हो जाएगा, मामला गड़बड़ाएगा नहीं और बेहतरीन, मतलब आपके यार पॉकेट फ्रेंडली अपग्रेड होगा सबसे। मामला बिल्कुल यार पॉइंट टू पॉइंट जाएँगे, सब कुछ नोटिस करेंगे। साथ ही साथ भाई चीजें ऐसी अपग्रेड हम लोग आज कर देंगे और बहुत कम बजट, आपको बजट हिलेगा भी नहीं। आज के टाइम पे होता है ना, वेब ब्राउजिंग कर लिया, यूट्यूब वीडियो चला ली, थोड़ी बहुत हल्की फुल्की अगर मात्र आप एक दो गेम्स खेलना चाहते हो हल्की सी, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं, तो वो भी कर सकते हो। एडिटिंग का मात्र बोला जाए तो थोड़ी बहुत एडिटिंग भी कर सकते, इतनी खास नहीं, पर हाँ ऑलमोस्ट सारा कुछ हम लोग यार एक डेड पीसी को जिंदा करके कर सकते हैं। सर्वर बना लो, क्या जा रहा है, बहुत कुछ। तो थोड़ा यार करते हैं मजे के साथ भाई, पॉकेट पे भी इफेक्ट नहीं आएगा क्योंकि यार बजट ही अपना बहुत लो है। लाइक अगर आपके पास एक दो तीन हजार रुपए है ना, समझ लो काम हो जाएगा। आज के टाइम पे ऐसा पीसी अपग्रेड करेंगे ना, हंड्रेड परसेंट भाई स्पीड अप देखने को दिखेगा। बस पीसी उठाओ, ये पार्ट्स अपग्रेड करो और भाई झलक देखो बस। आज यार हम लोग लाइव टेस्ट वैसे पहले भी कर चुके हैं, बट हाँ एक थोड़ा सा ओवरव्यू आपको दे दूंगा। बाकी स्पीड बढ़ने की गारंटी तो आप लिखवा लो, चाहे तो साइन वाइन करना बता दीजिए सर बस। बाकी दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना है, यस यार सिंपल हमें अमेज़न खोलना पड़ेगा क्योंकि हमारा बजट जो है भाई टू के के आसपास का है या टू के थ्री के का। तो सबसे पहले हमें एक SSD उठानी है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये सबसे बेस्ट रहेगी यार टू फोर्टी जी बी। हाँ यार वन ट्वेंटी मत लेना, बहुत कम हो जाता है। टू फोर्टी जी बी तेरह सौ के आसपास आ गई, पहले यार दो तीन हज़ार की थी। तो इसको परचेज कर लो झटाझट से एंड देन इसको लपेटते हैं, आ जाओ। ठीक है दोस्तों, यही अपना कंप्यूटर है भाई। अभी देख सकते हो हालात इसके खराब, इसका पंखा भी मेरे पास यार क्या बुरी हालत में आप देख सकते हो भाई साहब। पर चलो कोई नहीं, इसका ये पंखे वंखे तो चल जाते हैं, इसको लिटा के यूज़ करे जाए तो। बाकी हाँ अब अपग्रेड की बात कर रहा था मैं। अब सबसे पहले हमने SSD ले ली है भाई अमेज़न से, तो हियर इट इज़ भाई एडेटा की SSD। आपको इसी भी वैसे प्रेफरेबल है। हाँ अगर जी टी ए फाइव खेलना है तो भाई दो सौ चालीस ही लेना। अब इसको सिंपल कनेक्ट कहाँ करना है, हार्ड ड्राइव के कनेक्शन हटाओ। बाकी हाँ एक यार साटा पोर्ट होगा जिसको आपको यार SSD के साटा पोर्ट में कनेक्ट कर देना है। यस ये डन हो गया भाई साहब। और दूसरा हमें क्या करना है, आप लोग जानते हो एक पावर देनी है जो पावर सप्लाई से आ रही होगी। Here you can see the power plug, और बस इस दोनों को यार कनेक्ट कर दो और हमारी SSD रेडी है। ये मैंने यहाँ पे कर दिया कनेक्ट और SSD इस पीसी के साथ रेडी हो गई है। अब बस इसमें विंडोज डालनी होगी सर, वो आपको आई बटन से यार वीडियोज मिल जाएगी अगर आप यार विंडोज डालने की सोच रहे हो तो। भाई SSD तो अपग्रेड हो गई, अब पीसी हमारा विंडोज बस डालनी है आपको, वो तो आपको पता ही है। बस अब नेक्स्ट हम लोग क्या करने वाले, अगेन भाई यहाँ पे हमें रैम अपग्रेड करने है। रैम भाई एट जी बी हम लोग रखेंगे और डी डी आर थ्री, ये चीज़ काफ़ी डिपेंड करती है आपके मदरबोर्ड और बहुत कुछ चीज़ पे। तो D D R three RAM आपको एक हज़ार तक की मिल जाएगी। अगेन ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास में एक बेसिक अपग्रेड हो जाएगा, जिससे आप यार आज के टाइम की सारी वेब ब्राउजिंग और ये सारे टास्क कर सकते हो। तो ये यहाँ से हम यार ये भी परचेज कर सकते हैं, एंटी स्पोर्ट्स की भी चल जाएगी, और अगर आप ऑफलाइन लोगे तो और सस्ती मिल जाएगी, ये भी बता दूं मैं आपको। तो कोई सी भी परचेज कर सकते हो, नाइन फिफ्टी वाली भी। बाकी दोस्तों आप लोग भी रैम अपग्रेड कर रहे हो तो एक छोटी सी सलाह मेरी तरफ से कि मदरबोर्ड जरूर चेक कर लेना और प्रीवियस जो रैम लगी है ना उसको एक बार नोटिस कर लो। डी डी आर थ्री है, टू है, टू भी हो सकती है, तो वहां पे भाई थ्री रहेगी तभी अच्छा रहेगा। और हाँ एट जी बी कर लो, सिक्सटीन पे मत अभी यार, इतने लो पीसी में एट काफी रहेगी, अच्छा रहेगा आज के टाइम के लिए। रैम हमने मंगवा लिया एट जी बी, तो ये जो अपनी स्टिक है इसको हटा देते हैं। अच्छा रैम बड़े ध्यान से लेना, जैसे मैं बता ही चुका हूँ, वरना यार बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। अब मेरे पास यार अगेन भाई डी डी आर वाली रैम अवेलेबल है, तो मैं सिंपली जाऊंगा और here we are going for eject it. हाँ यस, एट जी बी यहाँ पे कर दी भाई इंस्टॉल कम्प्लीटली, ठीक है। लगा तो मैंने दी थी, पर हाँ अगर आपको मैं दिखाऊं यहाँ पे आप देख सकते हो भाई एट जी बी की हम लोग स्टिक यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, हियर you can see. अब इसको बस इसको अगेन भाई लगा देता हूँ। SSD और रैम इन दोनों के यार कॉम्बिनेशन से हमने इस पीसी को अगेन भाई पावरफुल बना दिया है। लीजिए सर आपका डेड पीसी उठा के जिंदा कर दिया वापस। यहाँ यार अगर पैसे हैं तो भाई हमारे पास यार यहाँ पे प्रोसेसर अपग्रेड का भी अच्छा ऑप्शन है। लाइक आई फाइव में जा सकते हो, बेसिक आज I three के टाइम के ही होते हैं ये पीसी अपने ओल्ड वाले, तो आई फाइव अपग्रेड कर सकते हो। अच्छा इसके लिए फिर यार मदरबोर्ड भी आपको चाहिए, क्या पता मदरबोर्ड ना सपोर्ट कर रहा हो तो फिर आप एक मदरबोर्ड ले सकते हो। तो ये दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो थोड़ा बजट जरूर बढ़ जाएगा। अराउंड आप मेरे से पूछोगे तो ये आपका यार मामला तीन चार तक पहुंच जाएगा। बट हाँ रैम SSD एक बेसिक चीज थी, आज के टाइम पे भाई बहुत पीसी SSD भी डाल लेंगे ना तो बहुत फास्ट हो जाएगा, रैम भी। उसके अलावा ये ऑप्शन है, तो हाँ आप पीसी अपना फास्ट कर सकते हो। डेडली पीसी मैंने यार आज अपना कोने में पड़ा था धूल मिट्टी में उठा के लबालब लिया और भाई थोड़ा मामला सेट कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से कर सकते हो। अच्छा ये सारी चीजें आप अगर आप कर लोगे ना तो हमारा एक टेन थाउजेंड का पीसी था, आई बटन से देखना, उसकी हमने गेमिंग वेमिंग सब करी थी, उस तरीके का कुछ आप पहुंच जाओगे। लाइक हमने तो जी टी ए फाइव भी चला दिया था। बट हाँ ये सब करना है तो भाई अच्छा अपग्रेड करना पड़ेगा। तो बेसिक अपग्रेड मैंने आपको शो कर दिया, तो ये कंप्लीटली सीन है भाई। पीसी जिंदा रखो, सर्वर बनाओ, जो मर्जी वो करो। बाकी हाँ चलो अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं शुरू में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।